Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. तो today's video is about the part two human resource management MHRM। तो काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट किया सर एमएचआरएम के हमको और सारे सेशन चाहिए, तो ये आज कुछ और प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम करेंगे जिसके बेसिस पे आपके काफ़ी सारे प्रैक्टिस हो जाएंगे। ठीक है, देखो MCQs तो पेपर में रिपीट नहीं होंगे, लेकिन MCQs का जो कंसेप्ट है वो थोड़ी चेंज होगा। तो बहुत सारे बच्चे मुझे कमेंट कर रहे थे सर यही MCQs पढ़ के जाए क्या, तो आप काफ़ी क्लेवर बच्चे हैं, आपको सभी को पता है कि यही MCQs कैसे पेपर में आएंगे। मैंने ये ट्राई किया है कि हर एक कंसेप्ट को उठा के एमसीक्यू आपको एक्सप्लेन करूं, ताकि जो कंसेप्ट है वो अगर आपका क्लियर हो जाएगा तो पेपर में फिर कोई भी एमसीक्यू आने दो, हमको कोई उसमें से प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो ये सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन से मेरा इंटेंशन में ये है कि आपका मेन कंसेप्ट जो है उसके ऊपर थोड़ा ध्यान जाए और आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। Which of the following is the first step in human resource planning. तो इनमें से ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग का पहला स्टेप कौन सा है? Analysing organisation objectives, estimating demand for human resources, monitoring and control and action plans. तो रिमेंबर, सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स को सेट करते हैं। जब तक आप ऑब्जेक्टिव्स को सेट नहीं कर सकते तब तक आप आगे के पॉइंट्स में जा ही नहीं सकेंगे। तो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग का सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है एनालाइजिंग ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स। फाइन, चलो, job title, duties and responsibilities are part of. Do remember, मैंने आपको बताया था जॉब एनालिसिस के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है जॉब डिस्क्रिप्शन, एक होता है जॉब स्पेसिफिकेशन। ठीक है, तो जॉब ड्यूटीज रेस्पॉन्सिबिलिटीज ये किसका पार्ट है? ये पार्ट है जॉब डिस्क्रिप्शन का। और क्वालिफिकेशन वगैरह वो सब आएगा, हेल्थ फिटनेस वो सब आएगा, तो कहां पर कहां का पार्ट हो जाएगा? That will be job specification. तो do remember this point, very important. Further और एक point, qualification, skills and experience are part of job design, job specification, job description या जॉब रोटेशन। तो इसका राइट आंसर है job specification. Do remember, it's very confusing. Job design, job rotation, job enrichment, job enlargement, job analysis, job description, job specification. तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो इसको आप ध्यान से एक बार पढ़ के रखें, रिवाइज करके रखें, ताकि कहीं से भी क्वेश्चन अगर बना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो क्वालिफिकेशन और स्किल्स एंड एक्सपीरियंस किसका पार्ट है? That is the part of job specification. Question number four, if the work or job is divided into simple and smaller subparts, it is called as. अगर आप जॉब को या वर्क को छोटे छोटे पार्ट्स में या सिंपल पार्ट्स में अगर डिवाइड करोगे तो उसे क्या बोला जाएगा? Job simplification, autonomous work groups, job design या जॉब एनलार्जमेंट। तो उसको बोला जाएगा सिंप्लीफिकेशन।
ठीक है, सिंपल पॉइंट्स में अगर डिवाइड कर रहे हो तो ऐसे याद रख सकते हो, that is simplification. Question number fifth में जाते हैं। Which of the following is considered as internal source of recruitment? If you remember, recruitment के दो sources है, one is internal source and another is external source. तो इनमें से कौन सा internal source of recruitment है? Promotions, campus recruitment, press advertisement, private consultancy services. तो remember very very important point, internal और एक्सटर्नल के सोर्सेस को पढ़ के रखे, वहां से अगर क्वेश्चन बना, बना तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। So the right answer for this question is everybody knows that. देखो कैंपस रिक्रूटमेंट एक्सटर्नल सोर्स में आता है, प्रेस एडवर्टाइजमेंट भी एक्सटर्नल सोर्स में आता है, private consultancy is also coming in the external source. तो प्रमोशंस जो है वो प्रमोशन ही एक इंटरनल सोर्स है जो आपको ध्यान रखना है। तो promotion is the internal source. Question number six, the process of searching prospective employees and stimulating them to apply for the jobs is called as. If you are very thorough with the concept, तो ये कंसेप्ट जो है ये तो डेफिनेशन ही मैंने डाल दिया है, एडविन फ्लिपो ने दिया हुआ डेफिनेशन है। The process of searching prospective employees and stimulating them to apply for the job, की हम लोगों को इंसिस्ट करेंगे कि जॉब के लिए अप्लाई करो, फिर, फिर हम उन, उसमें से सेग्रीगेट करेंगे, तो दैट इज कॉल्ड रिक्रूटमेंट। तो रिक्रूटमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जो हम लोगों को स्टिमुलेट करते हैं कि ये जॉब के लिए अप्लाई करना है, और बाद में उसमें से फिर सेग्रीगेट किया जाता है, और सेग्रीगेशन के बाद फिर डिसाइड करते हैं कि किसे सिलेक्ट करना है, that is called a selection. Further, the act of increasing the knowledge and skill of an employee for doing a particular job is called as. तो ऐसा एक्ट जिसमें हम हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं, हमारे जो सबॉर्डिनेट्स हैं, उनको उनका नॉलेज और उनका स्किल एनहांसमेंट पे ध्यान देते हैं, that is called as training, counselling, mentoring, job rotation. तो I think आपको इसका आंसर ऑलरेडी पता है, इसका आंसर है ट्रेनिंग। ट्रेनिंग के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स है, we have on the job method and off the job method, दोनों के दोनों ध्यान से पढ़ के रखे, अगर वहां से कोई MCQ बना तो आपको फिर प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। Question number 8, which of the following training technique is used when subordinate is trained to perform the duties and responsibilities of a senior? तो इनमें से कौन सा ट्रेनिंग टेक्निक है? देखो ऑन द जॉब और ऑफ द जॉब मेथड्स में से ये क्वेश्चन है, तो इनमें से कौन सा ट्रेनिंग मेथड है जिसमें जो सबॉर्डिनेट होता है उसे उसके सीनियर की ड्यूटीज और रेस्पॉन्सिबिलिटीज परफॉर्म करने दी जाती है? Case studies, job rotation, role playing या अंडर स्टडी। ध्यान रखना ऐसे कंसेप्ट को बोला जाता है अंडर स्टडी। क्वेश्चन नंबर 9 में जाएंगे। The behaviour to look only on the negative aspects and ignore the positive aspects of a person is called as. ये परफॉर्मेंस अप्रेजल चैप्टर में से डाला है मैंने, तो परफॉर्मेंस अप्रेजल में ये काफी सारे कंसेप्ट्स है, horn effect, halo effect, spill over effect, central tendency effect. ध्यान से पढ़ के रखना। अगर हम किसी भी बंदे के नेगेटिव एस्पेक्ट्स के ऊपर ही ध्यान देते हैं, मतलब हम उसने कितना भी भले अच्छा काम किया होगा उसको इग्नोर किया जाता है और उसका जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स है उसी के ऊपर अगर ध्यान दिया जाता है तो that is called horn effect. और हॉर्न इफेक्ट का एग्जैक्टली उल्टा होता है हेलो इफेक्ट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बनेगा horn effect. We are only concentrating on the negative aspects of a person. And the last question is, if feedback is given by superior, subordinates and peers, the method of performance appraisal used is called as. So you, if you are aware about performance appraisal में क्या होता है, हम हमारे एम्प्लॉयज़ के परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करते हैं। तो there are different different methods in that. We have traditional methods and we have modern methods. तो मॉडर्न मेथड्स में एमबीओ आता है, मैनेजमेंट बाय ऑर्गेनाइजेशन, जहाँ पे जॉइंटली कॉमन गोल्स को डिसाइड किया जाता है। बार्स जो आपका है बिहेवियरली एंकर रेटिंग स्केल, ये भी आपका जो मॉडर्न मेथड ही है। असेसमेंट सेंटर्स और 360 डिग्री अप्रेजल, देखो गूगल जो है वो 360 डिग्री अप्रेजल को यूज करता है। 360 डिग्री अप्रेजल में क्या होता है, हम हमारे परफॉर्मेंस को खुद इवैल्यूएट करते हैं, हमारे पीयर ग्रुप्स इवैल्यूएट करते हैं, जो भी इंडिविजुअल्स है, सबॉर्डिनेट, सुपीरियर्स, जो पीयर टीम होगा, सबके सब एक परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करते हैं ताकि अच्छा खासा फीडबैक वहां से मिल पाए। तो right answer for this is 360 degree appraisal. That's it from this session. अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज ऐसे ही वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye all of you, take care. Till then, as always, work harder, be smarter.